So now we will discuss the third case of particular integral. Third case में हम उस फ़ंक्शन को कंसिडर करते हैं राइट हैंड साइड में, जो कि x to the power m form का होता है। यानी सिंपली राइट हैंड साइड में आपका फ़ंक्शन क्या होता है? X है एंड x की कुछ पावर है। ऐसे केस में हमें क्या करना है? पी आई तो स्टैंडर्ड आप इसी तरह से लिखोगे one upon F D into x to the power m. इसके आगे हमें क्या करना है? To evaluate P I bring out common the lowest degree term. मतलब आपको क्या करना है, यही जो आपका फ़ंक्शन है ना एफ डी, इसमें से आपको कॉमन लेना है। क्या कॉमन लेना है? लोएस्ट टर्म ऑफ डी, मतलब डी की पावर में जो भी सबसे कम पावर होगी वो पावर वाला टर्म आपको पूरा का पूरा कॉमन लेना है अलॉन्ग विद द कांस्टेंट. उसके बाद क्या करना है, जो आपका रिमेनिंग फैक्टर बचेगा डिनोमिनेटर में वो या तो one plus F D form का बचेगा या तो one minus F D form का बचेगा। उसके बाद आप क्या करो, यही वन प्लस एफ डी या वन माइनस एफ डी को आप न्यूमरेटर में ले लोगे। जब न्यूमरेटर में कंसिडर करेंगे आप तो one plus minus F D की पावर आ जाएगी माइनस वन। अब one plus x to the power minus one या फिर one minus x to the power minus one, इस टाइप के फंक्शंस को आपको एक्सपैंड करना आता है। ये सिंपल आपके सीरीज एक्सपेंशन होते हैं जो कि यूजिंग बाइनोमियल थ्योरम आते हैं। स्टैंडर्ड मैंने यहाँ पे एक्सपेंशंस लिखे भी हुए हैं आपके हेल्प के लिए। One plus x to the power minus one क्या होता है, वन माइनस एक्स, सिंपली आपके एक्स के पावर्स इंक्रीज करते जाते हैं और ऑल्टरनेटिंग साइंस आते हैं starting with positive. Similarly one minus x inverse की जब हम बात करते हैं तो यहाँ पे आपके एक्स के पावर्स इंक्रीज करते जाते हैं और सबके साथ पॉजिटिव साइन होता है। जब हम x one plus x to the power minus two की बात करते हैं तो अगेन एक्स के पावर्स इंक्रीज करते जाते हैं और जितनी पावर होती है उसी हिसाब से आपका कांस्टेंट भी आता है, जैसे one minus two x plus three x square minus four x cube and so on. जब वन माइनस एक्स की पावर माइनस टू होता है तो यहाँ पे सारे साइंस पॉजिटिव होते हैं। तो ये चार एक्सपेंशंस आप याद रख लो, इससे ज़्यादा आपके एग्जाम में नहीं आता है, इतने में आपका काम हो जाएगा। तो चलिए अब इसी पे बेस्ड हम एग्जाम्पल देख लेते हैं। सो, ये है हमारा question, solve d square minus five d plus six y is equal to x to the power one. यहाँ पे जब आप सी एफ फाइंड करेंगे ऑक्सिलरी इक्वेशन का यूज़ करके आपका सी एफ आ जाएगा c one e to the power two x plus c two e to the power three x.
P I find करने के लिए again one upon F D into Q. F D आपका ये टर्म है D square minus five D plus six and Q यहाँ पे है X. X to the power M form का लेना था हमें, यानी यहाँ पे एम की वैल्यू आपकी वन है। इसके बाद हमें क्या करना है, पहला स्टेप हमारा था डी की लोएस्ट पावर को आप कॉमन लेते हैं। अब अगर यहाँ पे आप देखोगे तो कई लोग ये गलती कर सकते हैं कि यहाँ पे आप डी कॉमन ले लो, क्योंकि आपको सबसे छोटी पावर यही दिखेगी। बट यहाँ पे हमें डी कॉमन नहीं लेना है, हमें सिक्स को कॉमन लेना है। क्यों? इसलिए because six के साथ आपका d to the power zero आ रहा है। D to the power zero का मतलब one, that is the constant term. तो आप सिक्स को कॉमन लोगे। जब हम सिक्स को बाहर कॉमन ले लेंगे तो बचेगा one minus five D upon six plus one by six D square. इसको जब हम न्यूमरेटर में ले जा कर के लिखेंगे तो आप लिख सकते हो one minus one upon D F D minus D square whole to the power minus one, यानी ये है आपका वन माइनस ये पूरा का पूरा टर्म अगर आप y कंसिडर करो तो one minus y to the power minus one. तो यहाँ पे आप एक्सपेंशन यूज़ करोगे one minus y inverse is equal to one plus y plus y square plus y cube and so on. तो यही हमने किया है, वन बाई सिक्स आपका बाहर था, बाहर ही रहेगा, इसको हमने एक्सपैंड किया है one plus y plus y square and so on. ये आपका सिक्स स्क्वायर हो जाएगा एंड आगे और टर्म्स आएंगे। इसके बाद बाहर आपका x है तो एक एक करके हम x का अंदर सारे टर्म से मल्टीप्लिकेशन करेंगे। सो वन बाई सिक्स बाहर है, एज इट इज़ आएगा, देन x, इसका जब आप x से मल्टीप्लाई करोगे तो ये टर्म आएगा। बट इसके बाद आप यहाँ पे देख रहे होगे मैंने आगे कोई भी टर्म नहीं लिखा है। वो टर्म मैंने आगे क्यों नहीं लिखा है उसके पीछे रीज़न ये है कि जब आप इस x का यहाँ पे मल्टीप्लिकेशन करोगे, यहाँ क्या हो रहा है, इसके पूरे टर्म का स्क्वायर हो रहा है, यानी आपका टर्म क्या आएगा twenty five D square plus D to the power four minus ten D cube. और जब आप यहाँ पे डी स्क्वायर अप्लाई करोगे x के ऊपर, डी एक्स क्या हो जाएगा हमारा वन, डी टू एक्स क्या हो जाएगा ज़ीरो, यानी सेकेंड डेरिवेटिव ऑनवर्ड्स x के सारे डेरिवेटिव्स आपके ज़ीरो आएंगे। तो आगे जहाँ पे भी हायर पावर्स में आपके डेरिवेटिव ज़ीरो आएंगे उनको लिखने का कोई मतलब नहीं है, इसलिए उनको हमने पहले ही निगलेक्ट कर दिया। सो आपके पास इतना ही टर्म बचेगा। अब हम मल्टीप्लाई कर देते हैं x by six, ये एक्स का जब हम अंदर मल्टीप्लाई करेंगे five by thirty six d x minus one by six d square x. D x मतलब एक्स का एक टाइम डेरिवेटिव जो कि वन आ जाएगा तो फाइव बाई थर्टी सिक्स और डी स्क्वायर मतलब एक्स का टू टाइम्स डेरिवेटिव जो कि ज़ीरो आ जाएगा। सो ये हो जाएगा आपका पर्टिकुलर integral. एक एग्जाम्पल चलिए हम और देख लेते हैं सो that आपको बेटर तरीके से समझ आ जाए। ये रहा हमारा एग्जाम्पल। यहाँ आपको सॉल्व करना है d cube minus d square minus six d y is equal to one plus x square. So therefore हमारा p क्या हो जाएगा, P I one upon d cube minus d square minus six d of one plus x square. फिर से क्या करना है, क्योंकि x to the power m type का टर्म आ रहा है, आप क्या करोगे, लोएस्ट पावर ऑफ d को कॉमन लोगे। यहाँ पे d की लोएस्ट पावर आपको यहाँ मिल रही है, यानी कि क्या किया आपने, सीधे के सीधे माइनस सिक्स डी कॉमन ले लिया। जब आप माइनस सिक्स डी कॉमन लोगे तो यहाँ बाकी बचे हुए टर्म में आपको क्या मिलेगा, क्योंकि d पूरे से कॉमन हो रहा है, डी स्क्वायर और d बचेगा, तो d minus d square upon six. इसको हम न्यूमरेटर में ले जाके लिखेंगे तो one plus d minus d square upon six whole inverse one plus x square. अब आपका कौन सा एक्सपेंशन बना, वन प्लस वाई इनवर्स, जहाँ पे y की वैल्यू क्या है, d minus d square upon six. One plus y inverse का एक्सपेंशन क्या होता है, one minus y plus y square minus y cube plus y four and so on. तो हमने सिंपली एक्सपैंड कर दिया, one minus y plus y square and dot dot dot. अब इसके बाद फिर से आपको ध्यान रखना है कि यहाँ पे हमारे पास एक्स स्क्वायर का टर्म है। एक्स स्क्वायर को जब आप एक बार डिफ्रेंशिएट करोगे एक टर्म मिलेगा, दो बार डिफ्रेंशिएट करोगे कांस्टेंट मिलेगा, बट जैसे ही आप एक्स क्यूब को तीसरी बार डिफ्रेंशिएट करते हो तो आपको क्या मिलेगा, ज़ीरो मिलेगा, यानी डी क्यूब ऑनवर्ड्स आपके एक्स स्क्वायर के डेरिवेटिव्स ज़ीरो हो जाएंगे। सो, इसी तरह से ध्यान में रखते हुए मैंने सिर्फ स्क्वायर तक के टर्म्स को ही कंसिडर किया है एक्सपेंशन के अंदर, because इसके आगे वाले टर्म्स आपके सारे के सारे ज़ीरो हो जाएंगे। उसके बाद वन प्लस एक्स स्क्वायर आपका बाहर मल्टीप्लिकेशन में था तो इसको हमने अंदर मल्टीप्लाई कर दिया, तो ये टर्म्स आ जाएंगे one plus x square minus one by six d of x square plus one plus seven d square by thirty six one plus x square. इसके बाद सिंपली ये d x square plus one है तो आपने एक बार डिफ्रेंशिएट किया, यहाँ पे डी स्क्वायर आ रहा है तो आप वन प्लस एक्स स्क्वायर को दो बार डिफ्रेंशिएट करोगे एंड इसी तरह से सिंप्लीफाई करके ये आ जाता है हमारा पर्टिकुलर integral का आधा टर्म। अब अगर हमने कांस्टेंट कॉमन लिया होता तब तो कोई प्रॉब्लम नहीं थी, सिंपली आपका यही वाला टर्म पर्टिकुलर integral हो जाता। बट क्योंकि बाहर अभी भी हमारे पास minus one upon six D है, तो जो आपका x के टर्म्स में एक्सप्रेशन आया है, पॉलिनोमियल आया है, उसमें आपको ये वन अपॉन डी को भी ऑपरेट करना पड़ेगा। एंड मैं आपको पहले ही बता चुकी हूँ, वन अपॉन डी का मतलब होता है integral d x. So simply हम इसको ऑपरेट कर देंगे, minus one by six one upon d x square, इसका मतलब integral of x square. Then one by eighteen one by d x, इसका मतलब integral of x d x, and similarly इस तरह से एक्स स्क्वायर को आप इंटीग्रेट करोगे x cube upon three, x को इंटीग्रेट करोगे x square upon two, and यहाँ पे कुछ नहीं था, कांस्टेंट था, इसलिए यहाँ पे integral एक्स। इसके बाद सिंप्लीफाई करके ये हमारा फाइनल पर्टिकुलर integral आ जाता है। सो, जब भी हमारा जो q है वो x to the power m type का फंक्शन है, आपको बस दो बातें ध्यान रखनी है। पहली कि आप d का लोएस्ट जो पावर होगा उसको कॉमन ले लोगे, एंड सेकेंड चीज़ उसके बाद जो भी आपका एक्सप्रेशन होगा one plus minus F D form का, उसको आप न्यूमरेटर में जाके इन्वर्स के फॉर्म में लिखोगे। एंड then जो भी आपके रिलेटेबल एक्सपेंशंस होते हैं, series expansion, one plus x whole inverse, one minus x whole inverse, one plus x to the power minus two, इस तरह से उसको आप यूज़ करके एक्सपैंड कर दोगे। एंड then further हम एक्स बाकी एक्सपेंशन के अंदर डिस्ट्रीब्यूट करके देखेंगे कहाँ इंटीग्रेट करना है, कहाँ डिफ्रेंशिएट करना है, एंड सिंपल आपका आ जाएगा फाइनली पर्टिकुलर integral. सो अब हम मूव करते हैं हमारे फोर्थ केस पर्टिकुलर integral के। यहाँ पे हम किस टाइप का पर्टिकुलर integral फाइंड करेंगे, जहाँ पे जो आपका q होगा वो e to the power a x भी होगा उसमें, और उसके साथ मल्टीप्लिकेशन में कोई एक x का फंक्शन होगा। यहाँ पे we x आपका क्या हो सकता है, या तो sine x, sine a x form का हो सकता है, कॉस ए एक्स फॉर्म का हो सकता है, या फिर x to the power m form का हो सकता है। तो जब भी आपका q इस तरह से है e to the power a x into v x, तब हमें क्या करना है, आप ये जो आपका एक्सपोनेंशियल टर्म है इसको इस ऑपरेटर के अंदर से हटा करके लिखोगे। वो इस ऑपरेटर से हटाने के लिए एक्सपोनेंशियल टर्म को आप क्या करोगे? आप सिंपली एक्सपोनेंशियल टर्म को बाहर लेके जाओ एंड जैसे ही आप एक्सपोनेंशियल टर्म को बाहर लेके जाते हो, आपका d रिप्लेस हो जाएगा d प्लस ए से। एक बार आपका d रिप्लेस हो गया d प्लस ए से, उसके बाद सिंपली एक स्टैंडर्ड फ़ंक्शन का आपके पास पी आई बचेगा, जो कि जो स्टैंडर्ड मेथड्स अभी हमने वीडियो लेक्चर में बाकी पहले तीन केसेस पढ़े हैं, उसको यूज़ करके आप इस बचे हुए पोर्शन का पी आई फाइंड कर सकते हो। इसको मैं क्वेश्चन के थ्रू बताती हूँ तो आपको बेटर तरीके से समझ में आएगा। एक आप समझ लो क्वेश्चन उतना सफिशियंट है। जैसे ये क्वेश्चन है solve d square minus five d plus six y is equal to x cube e to the power two x यानी आप जब पी आई फाइंड करोगे तो आपके पी आई फाइंड करने के लिए आपका क्यू क्या है? X cube into e to the power two x यानी ये किस फॉर्मेट का है? इस फॉर्मेट का। यहाँ से जब आप कंपेयर करोगे तो आपके पास ए की वैल्यू कितनी है? टू जो कि ई के पावर में x का कोफिशिएंट है एंड m की वैल्यू कितनी है? थ्री m की वैल्यू थ्री मतलब x की जो पावर है। सो, हमने क्या किया पी आई फाइंड करने के लिए? सबसे पहले तो यही लिखा one upon d square minus five d plus six into x cube e to the power two x. Next step में हमने क्या किया? क्योंकि एक्सपोनेंशियल टर्म को हम ऑपरेटर से बाहर लेके जा सकते हैं तो हमने एक्सपोनेंशियल टर्म को ऑपरेटर के बाहर लिखा और क्योंकि यहाँ पे आपके एक्सपोनेंशियल टर्म में x का कोफिशिएंट टू था, हमने क्या किया इस पूरे के पूरे एक्सप्रेशन में d को रिप्लेस कर दिया d प्लस टू से। जैसे ही हमने d प्लस टू से रिप्लेस किया तो क्या हो जाएगा? D स्क्वायर की जगह d plus two square five d की जगह five d plus two and six आपका कांस्टेंट है एज इट इज़ रहेगा। अब आप यहाँ पे जब पूरा इसको सिंप्लीफाई करोगे तो डिनोमिनेटर में हमारे पास बचेगा डी स्क्वायर माइनस डी अब क्योंकि यहाँ पे आपको एक्स क्यूब का पी आई फाइंड करना है तो x to the power m type के फ़ंक्शंस में आप पी आई फाइंड करने के लिए क्या करते हो? डी के लोएस्ट पावर को कॉमन लेते हो। यहाँ पे डी का लोएस्ट पावर है डी तो हमने डी को कॉमन लिया या हमने माइनस डी को कॉमन लिया क्योंकि माइनस का टर्म है साथ में तो आपके पास बचेगा minus e to the power two x और one upon d into one minus d और एक्स क्यूब साथ में। अब वन माइनस डी को हम न्यूमरेटर में ले जाके one minus d inverse of x cube के फॉर्म में लिख सकते हैं, यानी वन माइनस वाई इनवर्स। तो इसको जब आप एक्सपैंड करोगे तो आ जाएगा one plus d plus d square plus d cube and so on. अब क्योंकि यहाँ पे एक्स क्यूब आ रहा है तो आपका डी क्यूब एक्स तक आपको टर्म मिलेगा, बट जैसे ही आप फोर्थ डेरिवेटिव पे जाते हो आपका फोर्थ डेरिवेटिव एक्स का एक्स क्यूब का ज़ीरो हो जाएगा। तो यानी फोर्थ डेरिवेटिव ऑनवर्ड्स आपको एक्सपेंशन में कंसिडर नहीं करना है। सो, हमने डी क्यूब तक कंसिडर किया, उसके बाद एक्स क्यूब को अंदर मल्टीप्लाई कर दिया एंड फर्दर हमने सिंप्लीफाई कर दिया तो हमें C F plus P I मिल जाता है। इसी तरह से ये क्वेश्चन देखो आप, यहाँ पे क्या था, e to the power two x into sine x. अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, अगेन एक्सपोनेंशियल टर्म है, एक्सपोनेंशियल टर्म को हमने बाहर लिख दिया, डी को रिप्लेस कर दिया डी प्लस टू से, डी को हमने डी प्लस टू से रिप्लेस कर दिया, उसके बाद बचा साइन एक्स। साइन एक्स के लिए पी आई कैसे फाइंड करते हैं वो आपको पता है। So now we move on to our fifth case of particular integral. Fifth case हमारा क्या होता है, जब जो हमारा क्यू है वो है x to the power m into v x type का। X to the power m into v x type में आप क्या कर रहे हो, यहाँ पे we x जो है वो आपका x का कोई भी फंक्शन हो सकता है और यहाँ पे मल्टीप्लिकेशन में क्या है, x to the power m. So यहाँ पे हम क्या कर रहे हैं, ये आपका एक स्टैंडर्ड फॉर्मूला है, इसको आप याद कर लीजिए, यही आपको यूज़ करना है अपने एक्सप्रेशन में। यानी one upon F D x to the power m v क्या है, पहला term x to the power m into one upon F D of v plus m x minus m x to the power m minus one into d by d d, d by d d मतलब एक बार डिफ्रेंशिएट कर रहे हो आप वन अपॉन एफ डी को और फिर बाहर मल्टीप्लिकेशन में है वी। आप एक तरह से इसको देखो तो आप बाइनोमियल थ्योरम से भी रिलेट कर सकते हो। यहाँ पे m आया, x to the power m minus one हो गया, फिर यहाँ पे m आया, x to the power m minus two हो गया और यहाँ पे उसके साथ साथ आ गया m minus one और टू फैक्टोरियल, और इसी तरह से डेरिवेटिव की पावर आपकी बढ़ती जा रही है। सो ये क्वेश्चन अगर आप देखो, find the P I of D square minus two D plus one by, यहाँ पे जो आपका क्यू है वो है x sine x. X sine x आपका किस फॉर्मेट का क्यू हो गया, x to the power m into v x, जहाँ पे एम हमारा वन है और we x क्या हो जाएगा, साइन ऑफ एक्स। तो यहाँ क्या हुआ, one upon D square minus two D plus one x into sine x. M is equal to one है तो आपने क्या किया, इस फॉर्मूले में एम के जगह पर वन रख दिया। एम के जगह पर जब आप वन रखोगे तो आप देखोगे आपको सिर्फ और सिर्फ ये पहला और दूसरा टर्म ही मिलेगा एक्सप्रेशन में, थर्ड टर्म ऑनवर्ड्स नहीं मिलेगा। Because third term में जब आप m minus one में m की जगह पर वन रखोगे तो ये टर्म ज़ीरो हो जाएगा और आगे वाला आपको एक भी टर्म नहीं मिलेगा। सो इसको जब हम एक्सपैंड करेंगे तो x बाहर आया x to the power m into one upon F D v. So x into one upon F D और v. Second term m x to the power m minus one यानी one into x to the power one minus one जो कि अल्टीमेटली सिर्फ और सिर्फ वन ही बचेगा। और उसके साथ क्या आया है? First derivative of one upon F D into v. So इसका जब आप फर्स्ट डेरिवेटिव करोगे तो क्या आएगा? Denominator into numerator differentiation minus numerator into denominator differentiation. तो डिफ्रेंशिएट करने पर आपका ये टर्म आएगा। आपको d को सिंपली एक वेरिएबल की तरह ही कंसिडर करना है एंड उसी के तरीके से डिफ्रेंशिएट करना है। जैसे आप suppose one upon y square plus two को डिफ्रेंशिएट करते तो ये क्या आता? Y square plus two into derivative of one that is zero minus one into derivative of the denominator that is two y whole upon y square plus two square. उसी तरह से यहाँ पे हमने d वाले एक्सप्रेशन को डिफ्रेंशिएट किया हुआ है। इसके बाद लेफ्ट हैंड साइड में साइन था, साइन के केस में हम किस तरह से फाइंड करते हैं पी आई वो आपको पता है। डी स्क्वायर को हम रिप्लेस करेंगे माइनस ए स्क्वायर से, ए की वैल्यू है यहाँ पर वन, तो डी स्क्वायर को रिप्लेस किया माइनस ए स्क्वायर से, डी को ऐसे ही छोड़ दिया। एंड राइट हैंड साइड में जब आप सिंप्लीफाई करोगे थोड़ा सा तो आप देखोगे कि क्या टर्म यहाँ पे बच रहा है। डिनोमिनेटर में हमारे पास बचेगा सिर्फ और सिर्फ फोर डी स्क्वायर और न्यूमरेटर में बचेगा minus two D plus two. यहाँ पे डिनोमिनेटर में बचेगा हमारे पास डी या फिर माइनस टू डी। तो माइनस टू डी डिनोमिनेटर का मतलब आपको क्या करना है, साइन एक्स को एक बार इंटीग्रेट करना है, बिकॉज वन अपॉन डी का मतलब होता है integral ऑफ डी एक्स। और सेम यहाँ राइट हैंड साइड में आप क्या कर सकते हो, ये डिनोमिनेटर में है तो आप दोनों में स्प्लिट कर सकते हो। दोनों में स्प्लिट करोगे तो साइन के एक टर्म के साथ आ जाएगा one upon two D and एक टर्म के साथ आ जाएगा one upon two D square. यहाँ पे वन अपॉन डी आ रहा है मतलब एक बार इंटीग्रेशन, और यहाँ पे डी स्क्वायर आ रहा है तो मतलब दो बार आप इसको इंटीग्रेट कर दोगे और आपको आपका आंसर मिल जाएगा।